हाँ जी तो next question आपके साथ हम करने जा रहे है admission of partner में और यह question important इसलिए है क्योंकि CBSC में इसे हमारे पास issue किया हुए 2019 में राजस्थान reason के लिए तो question को एक बार मैं लिख देता हूं इसका solution करेंगे फिर ठीक है तो question हमारा CBSC ने 2019 में यह question दिया था राजस्थान reason में ठीक है जी आईए question हमें कहता है किया एन लीला वर partner sharing profits on a ratio of 3 is to 2 हमारे पास दो partner है ठीक है हमारे पास partners है किया एन लीला और इनकी PSR हमें दी लिए 3 is to 2 ठीक है profit sharing ratio यानि यह old profit sharing ratio हो गई existing profit sharing ratio हो गई इसकी आगे कहता है किरन was admitted as a new partner with one-fifth share in profits किरन का admission हुआ है ठीक है तो admission हमारे पास किस partner का हो रहा है किरन का admission हुआ है किरन इसका old share कुछ भी नहीं था नया share है 1 by 5 यानि total profit में इसे पांच हिस्से होंगे और एक हिस्सा किरन को मिलेगा ठीक है एंड शी ब्रोग 24,000 as her share of goodwill premium that was credited to the capital account of किया लीला respectively with 18,000 and 6,000 कहता है यह जो हमारे पास किरन है यह goodwill premium लेकर आई ठीक है premium for goodwill लेकर आई यह ठीक है कितना rupees 24,000 और यह 24,000 हमने क्या किया हमने दिया है this premium for goodwill given as given कैसे है तब दिया हमने किसको दिया given to Kia and Lila इन दोनों को देना चाहिए यह profit sorry यह goodwill का premium क्यों क्यों क्योंकि यह जो premium हम किसले लेकर आते हैं क्योंकि यह partner नया जो partner आया goodwill में gain कर रहा है तो यह premium लेकर आये हैं और यह हमें देना है sacrificing partners को sacrificing ratio में अब question ने यह नहीं बताया क्या sacrificing ratio है कौन sacrificing partner है उन्होंने कहा यह जो हमने 24,000 है यह किया और Lila को हमने किस तरह दिये किया को हमने दिये rupees 18,000 और Lila को हमने दिये rupees 6000 ठीक है यह हमने इस तरीके से बाट दिया यह आप कहें तो हमने किस ratio में बाटा है यह 3 is to 1 की ratio में बट गया देखें इसे ध्यान से तो इसमें ratio क्या आ रही है 3 is to 1 यानि आप कह सकते हैं यह हमारी sacrificing ratio है ठीक है किया और Lila की sacrificing ratio आगी क्यों क्योंकि goodwill premium sacrificing partners को उनकी sacrificing ratio में दिया जाता है आगे question क्या कहता है question कहता है calculate new profit sharing ratio of किया लिला एं किरन आपसे new profit sharing ratio मांग रहा है question ने आपको old ratio given दे रखी है new partner का share दे रखा है sacrificing ratio दे रखी है हमें क्या करना है हमें new profit sharing ratio निकाल नहीं है तो आईए यह सारा given part था अब solution की तरफ आते हैं solution की तरफ देखें calculation of new PSI यानि new profit sharing ratio हमें करना है हमें calculate करना है तो कैसे करें देखिए जी हमारे पास old ratio अवेलेबल है बिल्कुल अवेलेबल है हमारे पास किया का old share क्या है किया का old share है 3 by 5 ठीक है 3 to 2 है तो 3 हिस्से इसके है और लीला का old share कितना है लीला का old share है 2 by 5 और बात करें जो नया partner है किरन किरन का old share क्या है कुछ भी नहीं है निल है ठीक है जी चलिए आगे आईए adjustment करें अब adjustment क्या करना है यानि sacrifice कर रहा है हम बात करें adjustment की तो हमें किरन को 1 by 5th share देना है ठीक है जी 1 by 5th share देना है और sacrificing ratio बता रखिए कि ये share में किसने कितना दिया या तो इसको बात कर लीजे ऐसा कर सकते हैं दो तरीके इस question को कर लेके ठीक है आप या तो डारिशली ये sacrifice ratio यूज कर लीजे ठीक है या फिर यहां पर बात कर ले देगे आए एक method यूज करेंगे तो हम कहते देखिए old share जो किया का है वो है 3 by 5 और हमने जो नया share हमारे पास नया partner आया है 1 5th के लिए उसको कितना दिया है 3 to 1 की ratio में हमने sacrifice किया नहीं जो नया share दिया गया पार्टनर को उसमें 400 में से 3 हिस्से किसने दिया है किया ने दिया तो नया जो पार्टनर है 1 5th शेर है उसका 3 किसने दिये बदाईए किस ने दिये किया ने दिये और ऐसे करी लीला की तो लीला का share 2 by 5 उसने वह ऍ दिया है उसको क्योंकि sacrificing ratio हमने अभी बताई कितना है three is to one है यह question में आपने find out कर लिया विसे given तो नहीं थी यह हमने find किया question ने तो यह बताया था कि उन्होंने goodwill का premium इस तरीके से बाटा आई यानि sacrificing ratio में बढ़ता है और sacrificing ratio three is to one आ गई आए फर्दर तो solve कर लें इसको हमलो ठीक है तो solve करेंगे आप three by five minus में three by twenty two by five minus में one by twenty ठीक है इसे further solve करें 20 LCM लेते हैं चार गुना में three बारा बारा minus three तीन सीधा कर दू nine बारा में इसे तीन minus हुए नो बच गए ऐसे यहाँ देखिए twenty LCM लेत ट्वेंटी यह कितने से गया पांच बताब यह कितने से गया चार से गया तो चार गुना में दो आठ आठ में से एक minus किया तो कितना आ गया साथ 7 आ तो क्या करें कि denominator 20 आ जाए 4 से multiply 4 से divide आईए करें 4 से multiply 4 से divide हमारे पास कितना आ गया 4 by 20 तो हमारे पास new profit sharing ratio चेक कर लें सारे numerator का total 20 आना चाहिए 9 और 7 कितना आ गया 16 और 4 20 ठीक है तो आप कह सकते हैं therefore new PSR is 9 is to 7 is to 4 तो question मुश्किल नहीं था question ने बस आपको अलग तरीके से sacrificing ratio दी थी जो आपको पहचाननी थी और उसके बाद new profit sharing ratio हो लिकारना हमारे लिए easy हो गया चलिए जी तो इसे आप note down कर लीजे उसके बाद हम next question करेंगे आपके साथ ठीक है important question था CVSC ने 2019 में राजिस्थान reason में दिया था इस question को लिख लीजे इसे आप note down कर लीजे